के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
हाँ उनके यहाँ एक कमरा।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel Money Masti पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आईटीसी शेयर के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, इससे जुड़ी हुई सारी तथ्यों की बात करेंगे। इसका आगे का टारगेट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, शॉर्ट टर्म में इसका टारगेट क्या होगा दोस्तों, साथ ही साथ इससे जुड़ी हुई सारी खबरों की चर्चा करेंगे जो आज इस बजट में पेश हुई हैं दोस्तों। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट फाइनेंस की वीडियो सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू कर। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं बजट में जो चीज़ें आईटीसी के लिए फ़ायदेमंद हैं, उसमें सबसे पहली खबर और उसका हेडलाइन आप देख रहे हो, जहां आईटीसी शेयर प्राइस ने ज़बरदस्त जंप दिखाई है आज के इंट्राडे के में दोस्तों। क्यों? क्योंकि सिगरेट टैक्स निश्चित रूप से चेंज नहीं किया गया है दोस्तों, बढ़ाया नहीं गया है। अगर मैं बात करूं आगे के पैरामीटर, चलिए दोस्तों हम सबसे पहले आईटीसी के स्टॉक रिटर्न को चेक कर लेते हैं। आपके सामने लाइव प्राइस का भी आंकड़ा मैं दिखा रहा हूं दोस्तों। निश्चित रूप से छः प्रतिशत की तेज़ी के साथ आईटीसी दो सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे का भाव चल रहा है दोस्तों। बारह रुपये की तेज़ी इसमें देखी जा रही है दोस्तों। प्रतिशत में छः प्रतिशत की तेज़ी आईटीसी के शेयर प्राइस में देखी जा रही है दोस्तों। अगर वन डे के पैरामीटर्स को हम चेक करें दोस्तों, लगभग छः परसेंट की तेज़ी। अगर सेंसेक्स की बात करें तो लगभग चार दशमलव नौ दो प्रतिशत की तेज़ी। एक वीक की बात करें दोस्तों तो तीन दशमलव छः एक प्रतिशत की तेज़ी। वहीं सेंसेक्स की बात करें जीरो पॉइंट फोर फाइव प्रतिशत की तेज़ी देखी जा रही है। एक मंथ की बात करें दोस्तों, निश्चित रूप से जीरो पॉइंट सेवन टू प्रतिशत की तेज़ी आईटीसी के शेयर प्राइस में। अगर हम बात करें दोस्तों सेंसेक्स की तो एक दशमलव चार पाँच प्रतिशत की तेज़ी देखी जा रही है। तीन मंथ की बात करें दोस्तों तीस प्रतिशत की तेज़ी देखी जा रही है। वहीं सेंसेक्स में बाईस प्रतिशत की तेज़ी देखी जा रही है दोस्तों। अगर हम छः मंथ की बात करें दोस्तों दस प्रतिशत की तेज़ी आईटीसी के शेयर प्राइस में देखी जा रही है दोस्तों। सेंसेक्स की बात करें तो उनतीस दशमलव एक चार प्रतिशत की तेज़ी देखी जा रही है सेंसेक्स में दोस्तों। एक साल के पैरामीटर्स की बात करें एक प्रतिशत की अभी गिरावट दिखाई दे रही है दोस्तों, एक दशमलव पाँच आठ प्रतिशत की गिरावट है। सेंसेक्स की बात करें तो बाईस दशमलव दो दो प्रतिशत की तेज़ी देखी जा रही है दोस्तों। तीन साल के पैरामीटर्स को चेक कर लेते हैं दोस्तों, इक्कीस प्रतिशत की नेगेटिव रिटर्न आईटीसी ने दी है। वहीं सेंसेक्स ने पैंतीस प्रतिशत का जंप दिखाया है दोस्तों। अगर पाँच साल का पैरामीटर्स चेक करें दोस्तों, आपके सामने पाँच साल का पैरामीटर्स है जिसमें जीरो पॉइंट फोर नाइन प्रतिशत की गिरावट देखी जा रही है दोस्तों। अगर हम सेंसेक्स की बात करें पंचानवे प्रतिशत का रिटर्न सेंसेक्स ने दिया है। अगर 10 साल के पैरामीटर्स को चेक करें दोस्तों एक सौ दो प्रतिशत की तेजी आईटीसी के शेयर प्राइस में देखी जा रही है दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों रिटर्न सेंसेक्स का तो एक सौ दशमलव चार सात प्रतिशत का रहा है दोस्तों। तो दोस्तों ये था स्टॉक का रिटर्न, जो कि मुझे लगता है short term to medium term में अब पॉजिटिव दिखाई देना है लगा है दोस्तों। लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेक्ट्स में निश्चित रूप से यह एक आंकड़ा जिसको कहा जा सकता है यह अच्छा था दोस्तों, लेकिन अब short term to medium term में भी आप आंकड़ा अगर देखोगे तो निश्चित रूप से एक पॉजिटिव आंकड़ा दिखाई दे रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों हम आगे बिजनेस की बात करेंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों हम एक बार रिजल्ट को भी चेक कर लेते हैं। सितंबर 2020 की तुलना करेंगे दोस्तों सितंबर 2019 के क्वार्टर से दोस्तों। नेट सेल्स का आंकड़ा आपके सामने है तेरह हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ का आंकड़ा है दोस्तों, जबकि सितंबर 2019 की बात करें तो बारह हज़ार आठ सौ सड़सठ करोड़ का आंकड़ा है। दो प्रतिशत की चेंज दिखाई दे रही है दोस्तों नेट सेल्स में। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों तीन हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़ का यह आंकड़ा रहा है, जबकि नेट प्रॉफिट दो हज़ार उन्नीस में दोस्तों यह चार हज़ार एक सौ उन्नीस का रहा है दोस्तों। अट्ठारह प्रतिशत की गिरावट देखी जा रही है दोस्तों। मैं अगर क्वार्टर थ्री की तुलना क्वार्टर टू से करूं दोस्तों तो उसका भी आंकड़ा आपके सामने है। तो दोस्तों आपके सामने क्वार्टर थ्री की तुलना हो रही है क्वार्टर टू के रिजल्ट से दोस्तों। नेट सेल्स का आंकड़ा अगर आप देखोगे तो तेरह हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ का आंकड़ा है दोस्तों। अगर जून से जून की बात करें, क्वार्टर टू की बात करें, दस हज़ार चार सौ अठहत्तर करोड़ का यह आंकड़ा था दोस्तों। अगर प्रतिशत में आप चेंज देखोगे तो पच्चीस प्रतिशत सेल्स में जंप दिखाई दे रही है दोस्तों। अगर कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट का देखें दोस्तों तीन हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़ का यह क्वार्टर थ्री में आया है दोस्तों, जबकि क्वार्टर टू की बात करें दो हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ का यह आंकड़ा था दोस्तों। चौंतीस प्रतिशत की नेट प्रॉफिट में जंप देखने को मिल रही है दोस्तों। तो मुझे लगता है इसके रिजल्ट क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो आने वाले हैं दोस्तों निश्चित रूप से सुधरते हुए दिखाई देंगे। इसके एनुअल रिपोर्ट की भी हम चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों अब आपके सामने एनुअल रिपोर्ट है जहां आप नेट सेल्स का आंकड़ा देख रहे हो, इक्यावन हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ का यह रहा है दोस्तों मार्च 2020 में। मार्च 2019 की नेट सेल्स का आंकड़ा देख रहे हो तो उनचास हज़ार आठ सौ बासठ करोड़। नेट चेंज देखें दोस्तों तीन प्रतिशत की तेजी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दिखाई दे रही है दोस्तों। अगर कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों पंद्रह हज़ार तीन सौ छः करोड़ का यह आंकड़ा दिखाई देता है दोस्तों। अगर हम बात करें मार्च 2019 में यह आंकड़ा देखें दोस्तों बारह हज़ार पाँच सौ बानवे करोड़ का यह आंकड़ा दिखाई देता है। अगर आप ईयर ऑन ईयर पर इक्कीस प्रतिशत का प्रॉफिट देख रहे हो दोस्तों, ये पॉइंट ज़रूर आप नोट करें दोस्तों। क्यों? क्योंकि इसका प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी सुधरता हुआ दिखाई दे सकता है दोस्तों। साथ ही साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस की भी अगर हम तुलना करेंगे दोस्तों तो एक साल के पैरामीटर्स पर भी इसके आंकड़े ज़बरदस्त इस ईयर में दिखाई दे सकते हैं दोस्तों। इस चीज़ को आपको ज़रूर नोट करना चाहिए दोस्तों। चलिए दोस्तों हम आज का कारोबार की बात करेंगे दोस्तों।
चलिए दोस्तों, अब हम कारोबार की बात कर लेते हैं। कारोबार की बात करते हैं दोस्तों, आपके सामने दो सौ सोलह रुपये पर क्लोजिंग प्राइस दिख रही है दोस्तों। लगभग यह अभी इस लाइव सेशन से चल रहा है दोस्तों। तेरह रुपये की तेज़ी देखी जा रही है दोस्तों। अगर प्रीवियस क्लोज की बात करें दो सौ तीन रुपये का प्रीवियस क्लोज, ओपन की बात करें दोस्तों दो सौ चार रुपये का ओपन हुआ है। हाई की बात करें दो सौ सत्रह रुपये का हाई लगा है दोस्तों। साथ ही साथ अगर हम लो की बात करें दो सौ एक रुपये का लो है दोस्तों। जो मैं पॉइंट नोट कराना चाहता हूं दोस्तों वो है, हाँ, जो क्लोजिंग प्राइस हुई है दोस्तों वो निश्चित रूप से हाई के नियर अबाउट ही हुई है दोस्तों। तो हाई के नियर अबाउट क्लोज होना निश्चित रूप से आईटीसी के लिए बहुत ही पॉजिटिव संकेत है दोस्तों। हम अगर डिलीवरी की क्वांटिटी चेक करें दोस्तों, अभी तीन बजे तक का आंकड़ा है दोस्तों मेरे पास, जिसमें बत्तीस प्रतिशत का डिलीवरी देखा जा रहा है दोस्तों। अगर सौदे की बात करें दोस्तों, पाँच करोड़ से ऊपर का यहाँ ट्रेडिंग हुआ है दोस्तों। डिलीवरेबल क्वांटिटी जो एक करोड़ से ऊपर की अभी दिखाई देती है दोस्तों। मुझे उम्मीद है यह तीस प्रतिशत से ऊपर ही लास्ट में भी रह सकता है दोस्तों। तो चलिए हम अब चलते हैं सीधे चार्ट पर और देखते हैं चार्ट पर अब इसकी पोजीशन। तो दोस्तों अब हम हैं आईटीसी के चार्ट पर। मैं वन डे की बात कर रहा हूं दोस्तों। अगर मैं वन डे का पहले चार्ट आपको क्लियर कर दूं दोस्तों, दो सौ दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज एक सौ तिरानवे पर दिखाई देता है। अगर दोस्तों जो चीज़ें मैं दिखाना चाहता हूं दोस्तों, उसमें सबसे पहला पॉइंट मैं आपको नोट करा रहा हूं दोस्तों, आज का वॉल्यूम पे आप ज़रूर नज़र रखें दोस्तों। निश्चित रूप से इक्वल टू हाई वॉल्यूम्स के नियर अबाउट है दोस्तों, जहां इसमें पोजीशंस बड़े बड़े लोगों की फंड्स की बन रही थी दोस्तों, उसी के नियर अबाउट आज की वॉल्यूम बनी है दोस्तों। ये एक पहला पॉजिटिव पॉइंट है। एमएसीडी का आंकड़ा देखें दोस्तों, निश्चित रूप से पॉजिटिव बना हुआ है दोस्तों। इसके अलावा आरएसआई की बात करें तो अब पॉजिटिव जोन में आ चुका है दोस्तों, नीचे के लेवल से उभरता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत ही पॉजिटिव है दोस्तों। आज की ट्रेडिंग की अगर हम बात करें दोस्तों, कैंडलस्टिक का पैरामीटर आप देखोगे वन डे का, जो कि बहुत ही शानदार है दोस्तों। अगर यह स्टॉक निश्चित रूप से गैप अप दिखाता है कल दोस्तों बीस के नियर अबाउट दोस्तों, अगर यह उस प्राइस को सस्टेन करता है तो आइए देखते हैं अगला टारगेट क्या हो सकता है दोस्तों। इसमें वन वीक का पैरामीटर हम लेते हैं दोस्तों, और आप, आपके सामने मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूं दोस्तों, जिसमें आपको दिखाई दे सकता है ये निश्चित रूप से इसकी एक प्राइस आपके सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूं दोस्तों, आप देख सकते हो। जिसमें वॉल्यूम की फिगर की बात करें दोस्तों, निश्चित रूप से अच्छे वॉल्यूम्स बीते कुछ दिनों में बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। एमएसीडी की बात करूं, निश्चित रूप से पॉजिटिव बना हुआ दोस्तों। आरएसआई की बात करें तो अंठावन पर काफ़ी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है दोस्तों। अगर कैंडलस्टिक की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हो एक रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट दिखाई देता है दोस्तों, कल इसकी प्राइस सस्टेन करती है दोस्तों, अगर कल के डेट में या अगले ट्रेडिंग सेशंस में, तो अगला टारगेट सीधे दो सौ चालीस रुपये तक का आता है दोस्तों।
जी हाँ दोस्तों, निश्चित रूप से दो सौ चालीस रुपये के टारगेट इसमें देखे जा सकते हैं। शॉर्ट टर्म में आपको रिजल्ट तक ही देखे जा सकते हैं दोस्तों। और मुझे उम्मीद है, जैसा कि मैंने आपको डाटा दिखाया दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इसके क्वार्टर के रिजल्ट्स तो अच्छे आएंगे ही, साथ ही साथ इसके एनुअल रिपोर्ट रिजल्ट भी इस बार बहुत अच्छे रह सकते हैं। तो सारे पैरामीटर्स को चेक करते हुए मैं आपको एक स्टॉप लॉस सजेस्ट करता हूं दोस्तों। निश्चित रूप से आपको दो सौ रुपये का स्टॉप लॉस इस इस प्रीवियस सेशंस के लिए आपको लगाना चाहिए, इस प्रीवियस ट्रेडिंग के लिए लगाना चाहिए। इसकी पहले भी मैंने चर्चा की ली की थी दोस्तों कि आपको दो सौ रुपये का आपको स्टॉप लॉस या आपको सपोर्ट दिख, दिखेगा दोस्तों, और आपकी टारगेट प्राइस निश्चित रूप से दो सौ चालीस तक बनती है दोस्तों। तो इसमें अच्छी अपसाइड की गुंजाइश, अगर इसमें थोड़ी सी गिरावट होती है दोस्तों, निश्चित रूप से आपको और ऐड करना चाहिए, कम से कम निश्चित रूप से रिजल्ट तक के लिए तो ज़रूर ऐड करना चाहिए दोस्तों। आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की उम्मीद मैं करता हूं दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों आईटीसी के टारगेट, स्टॉप लॉस और बाकी short term to medium term का आउटलुक हमने शेयर किया दोस्तों। आज की वीडियो है समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।